आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउनलोड करें नमस्कार, प्रशन है, CO का विज्ञान प्रभाव होता है, CO यानि की कार्बन मोनो अक्साइड इसका विज्ञान प्रभाव होता है क्योंकि हीमोग्लोबीन के लिए इसकी बद्धता ऑक्सीजन की तुलना में होती है विकल प्रभाव होए है, ठीक है, बद्धता का क्या तात्परे है, दोस्तों जो हीमोग्लोबीन होता है, ये हीमोग्लोबीन रख्ट के अंदर पाया जाता है, रख्ट के अंदर क्या पाया जाता है, हीमोग्लोबीन यह जो हीमोगलोबिन होता है यह रख के अंदर प्रोटीन का काम करता है जो किसका काम करता है हीमोगलोबिन जो होता है यह ओक्सीजन वाहक का काम करता है ओक्सीजन को हमारे स्रीर के अंदर यह ले करके जाता है जो कि ओक्सी हीमोगलोबिन के रूप में परवाह करता है ये जितनी तेजी से oxygen के साथ में किरिया करके इसको ले करके जाता है, उससे कहीं ज़्यादा तेजी से CO, यानि कि carbon monoxide से बहुत जल्दी ये किरिया करता है, यानि कि hemoglobin जो होता है, वो carbon monoxide के साथ में बहुत जल्दी उलता है, कम से कम oxygen का 200-200 गुना ज्यादा, लगभग 250 गुना तेजी से यह carbon monoxide से किरिया करता है, गिरिया करके ये वाहक का काम करता है, वाहक का कारे करता है, ठीक है न, तो क्या होता है, ये जहरीला होता है और अगर carbon monoxide हमारे सांस के द्वारा, अगर hemoglobin के साथ मिल करके सांस के द्वारा पहुँच भी जाए, तो ये दम घोट करके इंसान की मृत्यू तक कर सकता है, तो carbon monoxide इतना खतरनाक होता है, ये लगभग 200 गुना तेजी से इसके साथ बगतता है, ये बंदूता इसकी बहुत तेजी होती है, ठीक है न?